हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे आपकी इन्वस्टिंग जर्णी अच्छे से चल रही होगी तो आज हम बात करने वाले हैं निपॉन लियम लिमिटेड स्टॉक के बारे में तो इस स्टॉक पर हमने पहले वीडियो बनाई थी कि 327 के लेवल के उपर बाई करने के लिए सजेस्ट किया था और अभी आप देख पा रहा है स्टॉक ट्रेड कर रहा है 389 पर और सायद मैंने 380 का टार्गेट भी दिया था स्टॉक 392 भी टच करके आया है ठीक है तो अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब क है 376 रूप 399 रूप है के आसपास ठीक है और आगे रेजिस्टेंस जो है स्टॉक का वो समसिंग 447 या फिर सीधे 475 का है ठीक है 447 बीच में ले सकते हैं तो यह लेवल्स हैं स्टॉक में अगर हम बात करेंगे बड़े बड़े टार्गेट के लिए तो फ्रेंस स्टॉक का जो ब्रेकाउट हुआ है इसको कब पैटन बोलते हैं तो इसकी जो गहराई है वो 220 से लेकर के 380 आ जाती है तो यानि के 160 रूपय तक का मोमेंट है तो आप यहां पर 360 रूपय वो सुरी 160 रूपय प्लस कर सकते हैं तो सम्थिंग चार सपांच रूपय तक का टार्गेट बेर लेकिन ऑम 475 लेकर करके चलना है क्योंकि अर्टी रेजिस्टेंस है स्टॉक में तो अभी अगर आपको वाय करना है तो उसके लिए क्या इस्थिति है तो अभी स्टॉक रेजिस्टेंस के ऊपर सस्टेंड़ कर है ठीक है लेकिन एंट्री का मौका कब बनेगा एंट्री का मौका बनेगा फ्रेंट्स या तो स्टॉक यहां टाइम स्पेंड कर दे कुछ टाइम स्पेंड कर दे ठीक है या फिर अगर सीधे स्टॉक उपर जाने का प्रयास करें तो तो 392 के लेवल को ब्रेक कर दे यह निकि इस केंडल के हाई को ब्रेक कर दे तो आप entry लेने के वारे में सोच सकते हैं या फिर stock थोड़ा सा यहां पर time spend करें इस लेवल के ऊपर तो आप buy करने का प्रियास करेंगी क्योंकि यहां से अगर stock back हो गया तो आपको loss हो सकता है क्यों जो next candle बनेगी वो candle यहां अगर नीचे close हुई तो फिर संभावना stock के नीचे जाने की हो सकती है 340 रुपए तक के आसपास ठीक है तो आपको wait करना है 392 लेवल ब्रेक हो तब entry लेनी है या फिर stock थोड़ा सा यहां time spend कर दे ठीक है तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो please subscribe कर दे चैनल को वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर दे वीडियो को like और share जरूर करें मिलता है next वीडियो में तब तक के लिए सभी को रादे रादे राम राम